Uttar Pradesh मध्ये मुलायम सिंग यादव आणि मायावती एकाच मंचावर आल्यानंतर भाजपाची चिंता वाढली आहे का? दुसऱ्या टप्प्यात वाढलेलं मतदान काय संकेत देत आहे? या संदर्भात आमचे प्रतिनिधी रामराजे शिंदे यांनी Uttar Pradesh चे उपमुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya यांच्याशी केलेली खास बातचीत.
मौर्य साहब, मुझे एक बात बताइए कि अभी सेकंड फेज हुआ है, उस फेज में कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में परसेंटेज ज़्यादा बढ़ा है, इसका असर क्या होगा और ये जो बढ़ा हुआ वोटर है वो किसकी तरफ जा रहा है?
देखिए, बढ़ा हुआ जो वोट है वो मोदी जी के लिए ही जा रहा है, क्योंकि 2014 में मोदी जी की लहर थी और 2019 में मोदी जी की सुनामी है।
अच्छा।
2014 में समाजवादी पार्टी की सरकार थी, गुंडों अपराधियों का बोलबाला था, प्रशासन का राजनीतिकरण हो चुका था, बहुत सारे बूथों पर कब्जा किया गया था। लेकिन इस बार का चुनाव पूरी तरह से निष्पक्ष हो रहा है और निष्पक्ष चुनाव में मतदाताओं का बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना इस बात का संकेत है कि 2014 से बड़े अंतर से भाजपा के जो कैंडिडेट हैं वो जीतने जा रहे हैं।
अच्छा, लेकिन और एक संकेत जो है वो कल से देना शुरू कर दिया है। 25 साल के बाद मैनपुरी में मायावती और मुलायम जी एक ही स्टेज पर आ गए हैं, किस तरह से देखते हैं इसको आप राजनीति में?
ये माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार 5 साल के लिए आई और उन्होंने भ्रष्टाचार को अभी रोका है। और जो 55 साल में भ्रष्टाचार हुआ है, जो इसके पहले सरकारें चाहे यूपी में रही हों चाहे दूसरे राज्यों में रही हों, उन लोगों ने जो भ्रष्टाचार किया है उस मामले में भी मोदी जी अपने लगातार उद्बोधन में कह रहे हैं कि जिसने भी मेरे देश को लूटा है, मेरे देश के गरीबों को लूटा है, किसानों को लूटा है, मैं उन्हें छोड़ूंगा नहीं। और इसके कारण से डर के मारे, चाहे वो मायावती जी हों और चाहे अखिलेश यादव जी हों, इनको एक होना पड़ा है और ये डरेंगे, एक होंगे तब भी ये हारेंगे।
और एक नारा दिया है कि अगर सत्ता में आती है तो जो काला धन है, विदेश में जो पैसा है वो लाएंगे और दूसरे ही दिन पूरी जनता के खाते में होगा। ये अब नया प्रॉमिस किया गया है।
देखिए, मायावती जी 37 लोकसभा सीटों पे चुनाव लड़ रही हैं और 37 में से उनको जीरो मिलने वाला है और वो भारत के प्रधानमंत्री बनने के स्वप्न देख रही हैं। समाजवादी पार्टी पिछली बार 4 सीटें जीत सकी थी और उस, इस बार उन चारों सीटों पे भाजपा का कमल खिल रहा है। तो किस आधार पे इस प्रकार की बातें, मतलब हवा हवाई करना, झूठी बातें करना जिसका कोई आधार नहीं है और कहीं दूर दूर तक मतलब सत्ता के इर्द गिर्द भी बसपा नहीं है। दो
कितनी सीटें आपको लगता है कि जीतेगी यूपी में, क्योंकि 71 थी प्लस 2 थी, इस बार क्या आपको दिखाई दे रहा है?
देखिए, गठबंधन के साथ 73 से कम जीतेंगे नहीं, 80 से ज्यादा जीत सकते नहीं।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
धन्यवाद, धन्यवाद।
जातीय समीकरण नहीं तो मोदी समीकरण ही यूपी में चलेगा, ऐसा दावा किया गया है उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya जी से। बघावं लागेल की नेमकं आता मोदी समीकरण किती परिणाम करत आहे। रामराज शिंदे, झी मीडिया, लखनौ, Uttar Pradesh.